इस वीडियो में हम बात करेंगे loose skin के बारे में, चाहे वो आपके बाजू की बैक साइड पे हो, थोड़ी के नीचे हो, आपकी टांगों पे, बट पे या कूल्हे पे हो। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसकी असल वजह क्या है और आप कैसे इसे फिक्स कर सकते हैं। पिछली एक वीडियो में मैंने Cortisol के बारे में बात की थी, लेकिन इसके अलावा एक और वजह हो सकती है जो कि बहुत आम है। ये एक कंडीशन है जिसे insulin resistance कहते हैं। Insulin resistance एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके पास बॉडी में insulin हार्मोन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, लेकिन ये काम नहीं कर पा रहा होता क्योंकि बॉडी में cellular level पे इस हार्मोन को रिजेक्ट किया जा रहा होता है। सेल्स के पास ये हार्मोन जब जाता है तो इसे वापस ब्लड में भेज दिया जाता है। अब सेल्स को insulin की ज़रूरत भी होती है, इस हार्मोन के बगैर आप ज़िंदा नहीं रह सकते, लेकिन मसला ये है कि ये बहुत ज़्यादा मिकदार में बनने लगता है क्योंकि हमारी जो आजकल खुराक है इसमें बहुत ज़्यादा शुगर मौजूद है और इस शुगर को फिर ठिकाने लगाने के लिए पैंक्रियाज में से निकल के ये insulin हार्मोन बॉडी में आता है। सेल्स में एक छोटी सी विंडो होती है जिसमें से खुराक अंदर जाती है और ये खुराक इस विंडो तक insulin लेके आती है। यही insulin amino acids को भी इस विंडो के जरिए सेल्स के अंदर तक लेके जाती है। फिर इनसे नई प्रोटीन्स बनाई जाती हैं जिन्हें बॉडी की रिपेयर के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें मसल रिपेयर भी शामिल है। इन्हें मसल्स तक लेके जाना, ये काम भी insulin ही करती है। ब्रांच चेन amino acids का मतलब है protein के छोटे छोटे टुकड़े जो आपस में मिलकर protein बनाते हैं और protein का ताल्लुक मसल से है। ये मसल्स के लिए फ्यूल की तरह होती है और मसल्स की जो टूट फूट होती है डेली लाइफ में या वर्कआउट अगर आप करते हैं तो बी सी एज यहाँ आके मुरम्मत का काम करते हैं। तो अगर आपका मसल लॉस हो रहा है, मसल फाइबर्स वीक हो रहे हैं, मसल एट्रोफी हो रही है, तो आपके मसल्स को ब्रांच चेन amino acids की ज़रूरत है। लेकिन यहीं पे एक मसला है, अगर आपको insulin resistance है तो insulin जिसने एक सारा काम करना है, amino acids को सेल्स के अंदर तक लेके जाना, ये काम अब insulin नहीं कर पा रही। अब जब आपके सेल्स insulin रेजिस्टेंट हो जाते हैं तो इन्हें protein, amino acids और फ्यूल नहीं मिल पाता, इन तक खुराक नहीं पहुंच पाती और ये वीक होने लगते हैं। अब इसके कुछ सिम्टम्स हैं जिन्हें देख के आप ये जान सकते हैं कि आपको ये मसला है। नंबर एक पे आप वज़न कम नहीं कर पा रहे, दूसरा आपके पेट पे बहुत ज़्यादा चर्बी जमा होने लगी, तीसरा brain fog, सोचने समझने, याद रखने, फैसला करने और किसी चीज़ पे तवज्जो देने की सलाहियत मुतासर हो जाती, fatigue या थकावट रहेगी हर वक्त। अगर आप किसी वजह से खाना मिस कर देते हैं, एक वक्त का खाना नहीं खाते तो आप बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े हो जाते हैं, इरिटेबिलिटी इसे कहते हैं। फिर जब आप खाना खा चुके होते हैं तब भी आपको भूख ख़त्म होने का एहसास नहीं होता और खाना खाने के बाद आप फ़ौरन थक जाते हैं। ये एक किस्म की प्री डायबिटिक स्टेट है, डायबिटीज़ से बिल्कुल पहले, शुगर की बीमारी से बिल्कुल पहले। ये सारा प्रोसेस होता है इस तरह है कि एक सिग्नल पैंक्रियाज को भेजा जाता है, पैंक्रियाज insulin बनाता है, बॉडी ये सिग्नल भेजती है कि insulin काफ़ी नहीं है, इसलिए तुम और insulin बनाओ और सिस्टम में भेजो, क्योंकि अभी अभी जो खाना अंदर आया इसमें बहुत ज़्यादा शुगर मौजूद थी, लेकिन insulin को तो ब्लॉक किया होता है सेल्स ने और पैंक्रियाज को ये बात नहीं पता होती। तो पैंक्रियाज ये समझता है कि वाकई insulin की कमी है और शुगर कम करने के लिए insulin की ज़रूरत है, तो ये बड़ी तेज़ी से और insulin बनाने लगता है। नतीजा ये होता है कि ज़्यादा insulin बढ़ जाती है, सेल्स इसे एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते, बेसिकली शुगर को रिजेक्ट कर रहे होते हैं, लेकिन इस दौरान काम की चीज़ें भी जैसा कि amino acids और दूसरे न्यूट्रिएंट्स सेल्स के अंदर नहीं जा पाते और इस वजह से loose skin, एजिंग और डायबिटीज़ की तरह कुछ दूसरे मसाइल भी पैदा होने लगते हैं जैसा कि ओबिसिटी। अब इसमें मेरी जो राय है वो है कि अगर आप लॉन्जेविटी अपनी उम्र, अपनी memory, अपने ब्रेन फंक्शन को बेहतर करना चाहते हैं तो आपको ये insulin resistance का मसला ठीक करना पड़ेगा ताकि ब्रेन सेल्स तक फ्यूल और protein पहुंच सके, मसल्स तक protein पहुंच सके और आपका जो मसल लॉस हो रहा है ये यहीं पर रुक सकता है, क्योंकि मसल्स ही स्किन को टोन रखते हैं, अपनी असली हालत में रखते हैं। अब आपको अपनी डाइट में क्या करना है, सबसे पहला काम आपको अपनी डाइट से शुगर निकालनी होगी। और ये बात शायद आपको पहले से पता हो, रिफाइंड शुगर्स ब्रेड में naan, paratha, pizza, samosa, pakora, biscuits, cakes, instant noodles, soft drinks, इन सब चीज़ों को आपको अपनी डाइट से दूर करना होगा। अगला पॉइंट, कभी भी आप protein को शुगर के साथ कंबाइन करके ना खाएं, जैसा कि खीर में होता है, दूध में protein होती है, फिर इसमें चीनी भी डाली जाती है, हलवा पूरी, कुछ मिठाइयाँ भी हैं जो दूध से बनती हैं, फिर मीठा दही, चना चाट इवन, क्योंकि चने बहुत अच्छा सोर्स है protein का, लेकिन इसमें वो जो इमली की चटनी डाल दी जाती है और होती भी रेडीमेड है, तो आपको नहीं पता होता है कि इसमें क्या डला हुआ। जब आप शुगर को protein के साथ मिलाते हैं तो insulin का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इवन शुगर आपको वैसे खानी है तो चम्मच भर के खा लें, ऑन अ लाइटर नोट, मजाक में ये बात कर रहा हूँ, ये बेहतर होगा बनस्बत आप इसे किसी न्यूट्रिशनल चीज़ में डाल के खाएं। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि एडेड शुगर से आप परहेज करें। इसी तरह अगर आप शुगर और फैट को कंबाइन करते हैं तो ये भी insulin को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, तो हमें ये भी नहीं करना है। स्नैकिंग भी ये मसला पैदा कर सकती है। स्नैकिंग मतलब प्रॉपर खाने के अलावा भी आप दो खानों के दरमियान कुछ ना कुछ खा रहे होते हैं, तो आपको स्नैक से बचना चाहिए। अपने खाने में सैलड भी शामिल करें। और दो तीन और बातें, अगर आप कॉफ़ी पीते हैं और बहुत ज़्यादा कॉफ़ी पीते हैं तो ज़्यादा कैफीन भी insulin को ट्रिगर करती है, तो एक कप, ज़्यादा से ज़्यादा दो कप ब्लैक कॉफ़ी एक दिन में और एक शाम में पी रहे हैं तो ये नॉर्मल कैफीन इंटेक में आता है, इससे ज़्यादा ना पिएं। तो इस वीडियो के ज़रिए मुझे आपको ये बताना था कि अगर आप अपनी हेल्दी स्किन को वापस पाना चाहते हैं तो आपको इस मसले की रूट कॉज को समझना होगा। क्या ये मसला ज़्यादा स्ट्रेस की वजह से, या इसकी वजह यह है कि आपकी डाइट सही नहीं, या ये वजह कि आप एक्सरसाइज नहीं करते। ये भी एक सिचुएशन हो सकती है। स्किन इलास्टिसिटी के लिए, मसल मास के लिए, बॉडी फैट परसेंटेज कम करने के लिए एक्सरसाइज ज़रूरी है। तो इस वीडियो के ज़रिए मैं ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाना चाह रहा था। मेरी इन वीडियो से अगर आपको फ़ायदा हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।